Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. मैं आप लोगों के समक्ष आज करंट अफेयर्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो भारत और सेंट्रल एशिया नए सामरिक आयाम पर चर्चा करने वाले हैं। मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया हूं कि इसमें जो भी मटेरियल मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं, इसमें आप अपने भी मटेरियल जोड़कर इससे भी बेहतर नोट्स तैयार कर सकते हैं। मैं तो सिर्फ यहाँ एक मॉडल आपको दिखा रहा हूँ कि आप इस तरह से आंसर कर सकते हैं। आप इसको जितना सजाने का काम होगा निश्चित रूप से आप खुद कीजिए, क्योंकि किसी पर डिपेंड होना बिल्कुल ठीक नहीं है। आप यदि गूगल करके भी या फिर आपके पास जो पुस्तकें उपलब्ध है उनसे भी मटेरियल लेकर नोट्स को बहुत बेहतर बना सकते हैं। मैं यहाँ जो प्रोवाइड कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप हूबहू इसको छापिए, आप लगातार इसमें इम्प्रूव कीजिए। इसको एक सिर्फ मैं आपको सोचने का एक तरीका प्रदान कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं। तो ये ताकि आपको बेहतर नोट्स बनाने में ये सहायक हो। आप ये कह सकते हैं कि मैं जो यहाँ आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ये एक सहायक सामग्री प्रस्तुत कर रहा हूँ दोस्तों, बस ताकि आपका नोट्स बहुत बेहतर हो और आप परीक्षा में बहुत अच्छा रैंक ला पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भारत और सेंट्रल एशिया नए सामरिक आयाम। मैं पहले ही बताया कि जितना भी क्वेश्चन आप लिखते हैं सबसे पहले यहाँ पर क्या है, सेंट्रल एशिया मुख्य फोकस है। सेंट्रल एशिया का हमारे इंडिया के लिए क्या महत्व है, तो सेंट्रल एशिया हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि सेंट्रल एशिया क्या है, परिचय उसका देंगे, फिर ये किस मायने में हमारे लिए इम्पोर्टेंट है इस पर बात करेंगे, फिर फाइनल कंक्लूजन देंगे। ये तीन ही पार्ट आप किसी भी क्वेश्चन का रखिएगा, ये बहुत बेहतर होगा। तो चलिए हम लोग समझते हैं सेंट्रल एशिया आखिर है क्या, कहाँ पर है ये। आप मैप भी बना सकते हैं, मैं यहाँ मैप नहीं बनाया हूँ, लेकिन आप जो फाइनल आंसर कीजिएगा आप वहाँ मैप भी बना के दिखा दीजिएगा। सेंट्रल एशिया देखिएगा, अफगानिस्तान के उत्तर में यूरोप तथा रूस के बीच स्थित एक भौगोलिक क्षेत्र है जो उन्नीस सौ इक्यानबे तक रूस के नियंत्रण में था। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानबे में जब सोवियत संघ के के विघटन के बाद पांच स्वतंत्र देश जो बना इस क्षेत्र के इस क्षेत्र में अस्तित्व में आए। यद्यपि पंद्रह से अधिक देश बने थे, लेकिन ये पांच देश जो है, पांच स्वतंत्र देश बने थे। ये पांच स्वतंत्र देश कौन है? कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान तथा उज्बेकिस्तान। तो ये पांच देश जो बने, यानी कि रूस के विघटन के बाद, सोवियत रूस के विघटन के बाद ये पांच देश जो है, इन पांच देशों को ही वर्तमान में सेंट्रल एशिया कहा जाता है। अब आपको निश्चित रूप से समझ में आ गया होगा कि उन्नीस सौ इक्यानबे में सोवियत रूस का विघटन हो गया, उसके फलस्वरूप कई देश बने थे, लेकिन ये जो पांच देश बने थे और ये रूस के, ये किसके, रूस के नियंत्रण में थे पहले, लेकिन अब जो है ये पांच देश स्वतंत्र देश बन गए हैं और इन्हीं पांच देश को सेंट्रल एशिया कहा जाता है। अब हम लोग देख लेते हैं कि सेंट्रल एशिया में भारत के हित, यानी वर्तमान समय में सेंट्रल एशिया भारत के लिए महत्वपूर्ण है। तो अब हम लोग ये देखेंगे, चूंकि ये मेन पार्ट हम लोग लिख रहे हैं, क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस क्षेत्र में भारत के कई महत्वपूर्ण हित निहित हैं। तो पहला देखिएगा, इसमें तीन हित मुख्य रूप से हैं। तो पहला देखेंगे सामरिक हित है, दूसरा ऊर्जा सुरक्षा है, तीसरा आर्थिक और व्यावसायिक हित। ये तीन प्रकार के हित सेंट्रल एशिया में भारत के निहित हैं। आप ये तीनों का चर्चा कर दीजिएगा, मिडिल पार्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें देखिए सामरिक हित के बारे में यदि बात करें तो सामरिक हित यानी सामरिक दृष्टि से सेंट्रल एशिया क्षेत्र भारत के लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि अफगानिस्तान का सामाजिक ढांचा सेंट्रल एशिया के सामाजिक ढांचा के समान है। दोनों ही जगह देखिएगा, दोनों ही जगह जाजिक या उज्बेक जनजाति समूह पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में आतंकवाद का बोलबाला है, साथ ही राजनीतिक स्थिरता तथा प्रजातंत्र का अभाव है। और 2014 में नाटो सेनाओं की वापसी तथा 2021 में अमेरिकी सेनाओं की वापसी के बाद यदि अफगानिस्तान में आतंकवाद पर नियंत्रण नहीं हो पाता है तो आतंकवादी इस क्षेत्र को भी अपनी चपेट में ले लेगा, जो भारत के लिए उचित नहीं होगा। अतः भारत का इस क्षेत्र में प्रभावी होना अत्यावश्यक है। इसी को बोलते हैं सामरिक शक्ति। कहने का मतलब है ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है, लेकिन ये क्या है, इसमें प्रजातंत्र का कोई कानूनी राजतंत्र स्थापित नहीं है, कोई कानूनी राज नहीं है, लोकतंत्र नहीं है, यहाँ सिर्फ आतंकवाद ही आतंकवाद है। तो भारत को इस कदर तैयार होना होगा कि वहाँ का जो आतंकवादी क्षेत्र है उस पर जो है काबू पाना निश्चित रूप से होगा। यदि वहाँ काबू यदि नहीं पाते हैं, नियंत्रण नहीं हो पाता है, तो ये भारत के हित में नहीं होगा, ये भारत के लिए उचित नहीं होगा। अतः भारत का इस क्षेत्र में प्रभावी होना अत्यावश्यक है। इसके अलावा यह क्षेत्र छोटे हथियारों तथा नशीली दवाओं के अवैध व्यापार से ग्रसित है। यह अवैध व्यापार आतंकवाद के आर्थिक संसाधनों का प्रमुख स्रोत है। अतः भारत को अपनी सुरक्षा की दृष्टि से इस क्षेत्र में अपनी पैठ बनाना आवश्यक है। तो आपको समझ में आ गया होगा, एक से दो बार पढ़ लीजिएगा, आपको निश्चित रूप से कुछ तथ्य मिल जाएगा, फिर आप बेहतर नोट्स अपने से बना लीजिएगा। उसके बाद चीन और पाकिस्तान में सामरिक गठजोड़ का विकास हो रहा है तथा पाकिस्तान यह नहीं चाहता है कि इस क्षेत्र में भारत का प्रभाव बढ़े। आप जानते हैं कि चीन जो चमगादड़ हम लोग कहते हैं वो क्या है, कि चीन के, पाकिस्तान के साथ मिलकर जो है ये लगातार आतंकवाद को बढ़ाने में लगा हुआ है, कानून का राजतंत्र स्थापित न हो, इन तमाम चीज़ों पर वो हमेशा खुराफाती काम करते रहता है। तो क्या होता है, चीन व पाकिस्तान दोनों ही अपने स्वार्थों के कारण अब अफगानिस्तान के वर्तमान तालिबान सरकार का समर्थन कर रहे हैं, जो कि भारत ऐसा कभी नहीं चाहता है। अतः 2021 के बाद भारत के लिए सेंट्रल एशिया का सामरिक महत्व और अधिक बढ़ गया है। अफगानिस्तान में अगस्त 2022 में अमेरिका के ड्रोन हमले में अल कायदा मुखिया अमन अल जवाहरी का मारा जाना वहां आतंकवाद के प्रश्रय का पुष्टि करता है। यानी कि लगातार जो है वहां आतंकवाद बढ़ रहा है, तभी तो अमेरिका के ड्रोन के द्वारा जो है एक अमन अल जवाहरी मुखिया जो अलकायदा का है वो मारा गया था। इसके ये स्पष्ट हो जाता है कि वहाँ आतंकवाद का बोलबाला है, जो भारत के लिए अच्छी बात नहीं है और भारत को इस पे काबू पाना अति आवश्यक है। अब हम लोग देखते हैं दूसरा, ऊर्जा सुरक्षा, यानी भारत के लिए ऊर्जा सुरक्षा। देखिएगा, यह क्षेत्र प्राकृतिक संसाधनों से संपन्न है, यानी कि जो सेंट्रल एशिया है प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से यदि देखा जाए तो यह बहुत ही संपन्न क्षेत्र है। कजाकिस्तान में तेल, तुर्कमेनिस्तान में गैस, उज्बेकिस्तान में ऊर्जा संसाधनों की संभावना है। इसी तरह किर्गिस्तान और तजाकिस्तान में जल संसाधन व्याप्त है जो ऊर्जा उत्पादन हेतु प्रयुक्त किया जा सकता है। दूसरी तरफ भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं की 80% अपने बाह्य स्रोतों से करता है। यही सेंट्रल एशिया भारत के लिए ऊर्जा सुरक्षा हेतु नया अवसर प्रदान करता है। यानी कि भारत जो है इन क्षेत्र से, इस क्षेत्र से प्राकृतिक गैस, तेल और विभिन्न प्रकार के ऊर्जा संसाधन का ऊर्जा संसाधन का 80% जो है आयात करता है, जिसके कारण भारत के लिए इस क्षेत्र का अति महत्वपूर्ण स्थान है। इन ऊर्जा संसाधनों को प्राप्त करने में मुख्य चुनौती यह है कि यह एक यह एक भू आवेशित क्षेत्र है तथा ऊर्जा व्यापार यातायात के लिए भारत को अफगानिस्तान अथवा ईरान पर निर्भर रहना पड़ेगा, क्योंकि इन्हीं दोनों देशों के माध्यम से ही भारत सेंट्रल एशिया के साथ संपर्क स्थापित कर सकता है। इसलिए अफगानिस्तान और ईरान का सुरक्षा भारत के लिए अति आवश्यक है, ताकि इस क्षेत्र से वो विभिन्न चीज़ों की प्राप्ति कर सके। तीसरी बात यदि हम लोग कर लें, तीसरा जो हमारा हित है ये आर्थिक और व्यावसायिक हित है। ये वैश्वीकरण के वर्तमान युग में भारत एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। भारत को अपने विकास की की गति बनाए रखने के लिए व्यापार तथा निवेश हेतु नए क्षेत्रों की आवश्यकता होती है, जो सेंट्रल एशिया के देशों द्वारा यह अवसर उपलब्ध हो जाता है। यानी कि भारत लगातार ये क्या है, एक विकासशील देश है। ये लगातार चाहता है कि नए नए क्षेत्र इसको मिले जहां पर वो इन्वेस्ट कर सके, जिसके साथ व्यापार कर सके। तो ये सेंट्रल एशिया के जो पांच देश हैं, यहाँ पर एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म भारत को दिखाई पड़ता है। ठीक है, क्योंकि भारत की दृष्टि से इस क्षेत्र में ट्रांसपोर्ट ढांचे तथा ऊर्जा संसाधनों के विकास में पूंजी निवेश की व्यापक संभावनाएं मौजूद है। यही कारण है कि भारत को जो है यहाँ पर सुरक्षा स्थापित करना अनिवार्य है। यदि भारत किसी तरह से ये अपने मिशन में कामयाब हो जाता है तो इन तमाम चीज़ों की प्राप्ति भारत को आसानी से हो जाता है। अब हम लोग एक बार इसका निष्कर्ष देख लेते हैं। भारत और सेंट्रल एशिया के बीच प्राचीन काल से ही सांस्कृतिक, धार्मिक तथा व्यापारिक संबंध रहे हैं। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भारत ने इन देशों के स्वतंत्र होने के बाद उन्नीस सौ इक्यानबे से ही घनिष्ठ संबंधों के विकास की नीति अपनाई है। इसमें भारत बहुत हद तक सफल भी हुए हैं। 2017 में भारत द्वारा शंघाई सहयोग संगठन की सदस्यता ग्रहण करने के बाद इन संबंधों को और अधिक मजबूती मिली है। अगस्त 2022 में अफगानिस्तान में तालिबान शासन की स्थापना के बाद सेंट्रल एशिया का सामरिक महत्व भारत की विदेश नीति में और अधिक बढ़ गया है। भारत नियमित शिखर सम्मेलन आयोजित कर सहयोग का दीर्घकालीन रोडमैप तैयार कर साझेदारी विस्तार करने का संकेत दिया है। यानी कि भारत चाहता है कि प्रति वर्ष ये सम्मेलन हो और सम्मेलन के माध्यम से एक शिखर सम्मेलन आयोजित करे, जिसके माध्यम से एक दूसरे के करीब आने का बहुत अच्छा मौका भी मिलेगा। साथ ही भविष्य में संबंधों का विस्तार होने की प्रबल संभावना भी हो सकेगा। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आप लोगों को इस टॉपिक से संबंधित कुछ तथ्य प्रस्तुत किया। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि आप स्वयं इन तथ्य का प्रयोग कर और विभिन्न स्रोतों से आप एक बेहतर नोट्स तैयार कर सकते हैं। ये मैं फाइनल नोट्स नहीं दे रहा हूँ, इस बात का भी याद रखिएगा। और यदि ये तथ्य, ये जो मटेरियल है, ये जो फैक्ट्स है, आपको यदि अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। और यदि आप किसी तरह का और सुझाव देना चाहते हैं तो मैं सुझाव आमंत्रित करता हूं। बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।